प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी मध्य होडिसा गस्तर अच्छंदी एबं नवरंगपूर मोधींकर इकस्तर होईची आजी मोधींकर प्रचार होईची नवरंगपूर ब्लोग चिकीलिंगा परियारे मोधिंगर समावेश एठारे मोधी नवरंगपूर अधिनारे थिवाद दोलारो स्तोरल चनल प्रार्थिंगर पाई प्रचार करिवार काट जिक्रम रहीची चिकीलिंगा परियारे मोधिंगर समावेश रहीची एठारे मोधी नवरंगपूर अधिनारे थिवाद दोलारो स्तोरल चनल प्रार्थिंगर पाई प्रचार करिवे खुब शाने ते नवरंगपूर निजरो कथा को रखुँ छन्दी मोधी एवंग सिधार शलक टार्गेट क अधिनारे मोधिंगर उपस्ते ती ओडी सारे खास करी किरी बीजेपी रोजो नित्रुब्रुंदर ओई छन्ती जो माने प्रार्थिर ओई छन्ती सेवान को उच्छा है तो करुछ इबंग ये आसा संचार होई ची कि मोधिंकर एक कस्ता बी प्रभावी रहिवा एबंग प्रधान मंत्री नानेंद्र मोधी नीजे पहुंच छन्ती ओ प्रचार कोरुछ न्ती आज जी नबरंग पूर्रे मध्यतांकर प्रचार काजिक्रम आपनाची दाशलक चित्रों देखे पार्च्छ न्ती सभास्तलर नबरंग पूर ब्लोग चिकीलिका पडियारे इसमावेस राय जोनों कर देची एबंग एठारे मोधी पहुंच इबे समावेस तलूर आपने शिदाशलक चित्रों देखे पारुछ न्ती जाना समावेस को किची समावेतरे संबधन करिबे प्रधन मंत्रे नरेंद्र मोधी काजिक्रम रहाईची नबरंग पूर पर्तमान काजिक्रम आईची नबरंग पूर चिकिलिका पोडियारू जो सभाम अबरंग आपने शिदाशलक चित्रा अपने के पारुछ न्ती एवंग इपोडियारे मुदिकरे समावेस अबरे सारा देसर अवीना ज़्यारी सरज मॉलिक मुसा जोगिया मुद्धन आउची सरोज सुचना को नष्ची के तवले कौश्चिन दी मुदी सभाम आची वपर कोज़ परेना ज़िदी समञाएन देसर उपड़न दी शर्णलान चित्रा अबरुधन चित्रा एव थक्रकालिक मुद्धन होले सिसुचना, जबिट सिद शेई, गौर आप्र, पाइवलन दी दखनोडियारे मुद्धन मुद्धन आउची एवीन दखना कर दो आपना नवे शाए कर दो दो आपके कर दो आपका फोर उर्ध में कर दोट है शोर को अब्त होड़ा पार फोर अध्यक्ति आपके अभी नदर कर दो कर दोट लेख वोटर को सवारोज अमकु लगातर भाबरे सुचराद वुच्छांती मौसुटिए प्रचार करी बेगा तुरूल निर्भाचोरी समय आसे थाए जो मानको पाई यहीं तोड़ आगो को बड़ी थाए प्रार्थि मानको जीताए बारे गुड़ बड़ा भूमिकासे मने ग्रहान करी थाए सेमाने होच्चती दलारा प्रुण मलस्तरारा कर्मी सेमानक पाईं मोधिंकर एही कस्ता खुब गुर्त पुर्ण उच्छाहरे भरी छन्ती एबंग सेमाने बंग बीजेपी खुब भला फ्रदर्शना करीब मोधिके संपुर्गुर मोध्या जो जनास भारे जोगो देई थिल एबंग आम मोंत्रों मोध्यों करीच्छंती रखुब कि आपड़ माने बीजेपीर जो मुख्य मंत्री को देई बाचिता करीबे बाचिता करीबे आपड़ माने आसिबे एबंग निजरा आसिबाद दबास वहीता सेही सम्मारे सफ़त लोणा उत्सवरे बीजो गदरे जरुपमें आगे लेके बढ़ रहे हैं यह जो समय है मोधी जी की वासा है यही समय है साही समय है और अभी हम लोगों के बीच में हमारे प्रिया प्रधान मंत्री माननिय नरेंद्रो मोदी जी पहुंचने वाले है आप सभी का प्रतिक्षा का अंत होने वाला है बहुत ही जल्द वो हमारे मध्य उपस्तित होंगे आप सब जो कड़ी धूब में इस मंच के सामने बैठे है जो मीलो दूर से आए है जिनके मन में मोदी जी को देखने की इच्छा है जिनको मोदी जी को सुनने की इच्छा है आप सभी का प्रतिक्षा का अंत होने वाला है और हम सब इसके लिए उस चाहिए थे हम लोग फिर से एक पर नारा देंगे बला भारात माता के बला भारात माता के बीजैपी जिन्दाबाद नरेंद्रमोधी जिन्दाबाद इबसा भाम अंचा सलोरो सिदाश्वाक चितरापन देखी पारुचुंति एबंगा दखन उडिसारे मोधिंका गर्जनाजी सुबूची अरेंद्रमोधी जिन्दाबाद इबाद आरेंद्रमोधी जिन्दाबाद इबसा घगान उतकि पार दिग्रा इखन उतकि जिन्दाबाद ओड़िशा में बाजबा सरकार, ओड़िशा में, ओड़िशा में, मोदीजी स्वागतम, मोदीजी स्वागतम, बारात मता की, बारात मता की, बन्दे, बन्दे, बन्दे. बारात मता की, बन्दुगर्ण, हमारे बीच, आप सभी के प्रतिक्षा का अंथ हुआ, और हमारे देश के, ये सोस्वी प्रधान मंत्री जी मेरेंद्रो मोदी हमारे साथ इस मंच पे मैं मोजूद है उपस्तित है मैं पुर्णिमा नायक एक साधारण महिला कार्य करता भारतिया जनता पार्टी के तरफ से आज इस मंच पे संचालन कर रही हूँ और ये चीज़ केवल और केवल भारतिया जनता पार्टी में ही संबब है कि महिलाओं को इतनी आगयों की बोड़ोतिरी दी जाती है महिलाओं को सनमान दिया जाता है मैं फिर से मोदी जी का इस मंच के उपर स्वागत करती हूँ और मैं अभी अनुराद करूँगी जो हमारी मैं अभी अनुराद करूँगी जो हमारी मुबर्तमन अनुराद करिभी अमरो सांचस प्रार्थी बलभद्र माजी भाई, काली राम माजी भाई एबं मालविका देभी भोवनी मोदी जीनकु स्वागा देबं समर्धना करीवे उतरिया प्रदान करी तोले जोर्तार तालिया बादर कार भाई एबं भोवनी माने बर्तमन मुँ अनुराद करिभी राज्यर साधरन संपाधिका त्रिमती पुर्णी मा केरकेट आपांकु से मोदी जीनकु लाखरे तियारी हैतिवा प्रभु स्री जगनाथांकर फोटाचित्र देई स्वागात करिभी बर्तमान मुँ अनुराद करिभी आमरो जिल्ला अध्यक्स मोहदावी माने सुमान प्रधान मोहदाई, सिवापतनाइक मोहदाई, निमाईपाल मोहदाई, एबं जग्दीश भिषवाई भाई प्रधान मंत्री स्री जुक्ता नरेंदर मोधी जींको गोटिये, स्केच्च देई, स्वागाते बंग समर्धना करिभी समस्तों दहन्यबाद, बर्तमान, मु अनुराद करिभी आमरो प्रदेश्र स्राधानन संपाधिका भारत या जन्तापाटि रा अधिवासी टानवा नेत्री बोड़भावणी पुर्णी मा केरकेटा महोदायंको छेटांकर स्वागात भासन रखिवा है भे बोलो भारत माता की धन्यबाद, पुर्ण्या बोणी आजिराई पिजयव संगलप समावेश्रे नबरंपूर बासिंका पाईं बहुत गर्ब गोरोबर अधिवस लोक्सवा प्रभारी संजोजक एबंग जिल्ला सवापती उपस्तित छंदी मोँ सम्मुखरे मिडिया भाई बंधु बने एबंग पोलिस प्रसाशन बंधु बने एबंग तिन्टा लोको सभार कार्जकता बंधु अनु आजी निर्बार्चनी सभारे मुँ एक साधारण आधिवसी परिवारु आश्ची ओमते एठी संग दी सब्द कहिया पाईं जो तुजक मिलीची सेथी पाईं आमरा राज्यरार बरिष्ट नेत्रु ब्रुंद समस्तां को मुँ आभार प्रकट करची जससी प्रधान मंत्री मननिया नरेंदर मोधी इचींक सभारे स्वागत भासन देबार अवसर मिलीथी बारु सर्वर प्रधाबे मुँ मोरो माटी रा पाटी रा सर्वर्च नेत्रुत्त कपाखारे मोरो आभार प्रकट करुछी आजी आदिवासी अधूसित नवरंपूर जिला रा मन्याबर प्रधान मंत्रीं को आगमन निश्चीत भाबरे पच्छुआ अंचलर समस्ता भासिंता तथा मुख्यत आदिवासी मन को उश्या हीता कच्छी बिगर्त एक दसंती धरी मन्याबर प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी जिंकर अकलांत परिश्रम तथा आदिवासींकर शर्बन ती शर्बांगी ने उन्नती पाही निया जाई थिवा पदके विशायरे आपणमान को पाखारे मुख निश्चीत अभागत अच्छंती शर्बा प्रथमे आमर राष्टर प्रथम नागरी को आमर राष्टर पती मन्याबर श्रीमती दर्पती मुट्पूंग को कथा मुझ उल्लेक करिवी भारात इति हैसरे प्रथम थर अपाइजने ओडिया आधिवासी मुख राष्टर मुख्य पदपरिया अधूसित करिया कथारु प्रमान तो हे उचिकी मन्याबर प्रथम मंत्री सिजुक्त नयंद्र मोधी जी एकाधारारे ओडिशा अधिवासी तथा मोहिला को की परी सन्मान दियंदी आजी समग्र भारत पर्षर प्रते को परिवार तथा प्रते को व्यक्ति समस्त उना अधिये किछी ना किछी पाई छन्दी आमा विजेबी सरकार को पक्षरू किये प्रधान मंत्री आबास जोजनार आपाई तो होई छी तो किये पाई खनाड ये पाई छी कि प्रधान मन्ते कीसान बीमा जोजनारू लाभार्त हुई छी तो कि उजडा जोजनारू लाभा पाई छी आमे समस्ते भरतो पासी चाराणा पोईसा खर्चर न करीकी तिनी तिनी थरो कोरोना टीका आमे समस्ते पाई बारे सक्ष्यम होई छे यह राष्ट्रो एमीदी जने ब्यक्ती नथी बे जी एकी लाभव पाई नहांती। आउ अधिकन न कहीं कि मुँ मन्याबराम नरेंदर मोधीजुन को आउरी सक्तेशाडी करिया पाहिं। उबाई लोको सोबा, बीधान सोबा, बीधान सोबारे पदमा फुला फुटेए पाहिं आपड़मान को अनुरत करूची, यह ती कही रहूची भारत माता की जै बंदे मातरम। भारत माता की आप सभी के पत्रिक्षा का अंध करते हुए मोधीजी मंच पे हैं। जय जगनात जय जगनात जय श्री राम जय जय श्री राम एधी उपस्तिता भाई ओ बावने मान को मोर नमस्कार मा भंडार घरानी, मा मांजी घरानी और मा पेंडरानी के चरणों में भी मैं आस्ता पुर्वक नवन करता हूँ मैं सबसे पहले जो लोग बहार दूप में तप रहे हैं मैं सबसे पहले उनकी शमा मांगता हूँ ये जगा बहुत छोटी पड़ गई और मैं देख रहा हूँ जितने यहां है उससे पांच गुना लोग बहार दूप में तप रहे हैं जो लोग दूप में तप रहे हैं मैं उनको विश्वाद दलाता हूँ कि मैं आपकी तपस्या बेकार नहीं जाने दूँगा आप जो तप कर रहे हैं मुझे आशिरवाद देने आये हैं आपका ये प्यार आपका ये आशिरवाद मैं यहां का विकास करके मैं जुरूर लोटाऊंगा इस चुनाव में यहां हमारे साथी MLA का भी चुनाव लड़ रहे हैं हमारे साथी MP का भी चुनाव लड़ रहे हैं मैं चाहूंगा जो MLA का चुनाव लड़ रहे हैं जो MLA का चुनाव लड़ रहे हों आ गया जाए और जो MP का चुनाव लड़ रहे हों भी आ गया जाए एक मिनिट भारत माता की भारत माता की यहां कोरापोट और काला आंडी से भी अनेक साथी आए है माता बहने आई है मैं आप सभी का सीर जुका कर अभिनंदन करता हूँ आपका ये उत्सा साब साब बता रहा है कि इस बार बीजेडी जाएगी उडिसा में पहली बार डबल इंजिन सरकार उडिसारे प्रताम थार है बार डबल इंजिन सरकार उडिसा को भाजपा का पहला सीम मिलेगा और ये भी लिख रहे है सीम कौन बनेगा यहां का उडिसा का ही उडिसा का बेटा या उडिसा की बेटी वो ही सीम बनेगा कोई बहार वाला नहीं बनेगा जो उडिसा की मिट्टी यहां की संस्कृति उसको अपने मात्सिर माते पर लगा कर चलेगा वही भाजपा अपना पहला सीम बनाएगी जो यहां की समस्या जानता है जो यहां के समाधान जानता है जो जनता से जुड़ा हो भाजपा ऐसा सीम देगी यह मोदी की गारंटी है और दिल्ली के लिए आपको क्या करना है हिंदुस्तान की सरकार बनाने के लिए क्या करना है पिर एकवार फिर एकवार पिर एकवार पिर एकवार पिर एकवार और दिल्ली मैं डबल इंजिन की सरकार ओडिसा के विकास को नई गती देगी यहाँ प्रगती लाएगी और इसलिए मेरी प्रार्थना है इस बार लोग सभा की सभी 21 सीटों पर कमल खिले खिलेगा कमाल सभी किसचिटों पर और विदान सभा में भाजपा को बीजेपी को बंपर जीत मिले ताकि उडिशा को नई उर्जा मिले नया नेत्रुत्व मिले साथियों आप लिख लीजिए लिख लेंगे याद रखेंगे तेरा सब के सब बताओ लिख लेंगे आप लिख लीजिए चार जून चार जून चार जून को पीजेडी सरकार की एक्सपारी डेट है और मैं आज यहां क्यों आया हूँ? मैं आप सब को निमंत्रन देने के लिए आया हूँ चार जून को पीजेडी सरकार की एक्सपारी डेट है और दस जून को पाजपा के मुख्यमंत्री के शपत्समारों की डेट है और मैं आपको भूनेश्वर में भाजपा के सरकार के शपत्समारों का निमंत्रन देने के लिए यहां तक आया हूँ? और मुझे पक्का विश्वास है कि जिन लोगों ने जैसे राम मंदिर का निमंत्रन ठुकरा दिया ना आप लोग नहीं ठुकराएंगे मुझे पुरा पता है आप लोग जुरूर मोदी के निमंत्रन को स्विकार करेंगे साथियों साथियों कल उडिसा भाजपा ने बहुत ही शांदार बहुत ही शांदार संकल्प पत्र जारी किया है मैनिफेस्टो जारी किया है और इसके लिए उडिसा भाजपा के सभी लोग बहुत बहुत बधाई के पात्र है भाजपा के संकल्प पत्र में उडिसा के तेज विकास की आपके सपनों को पूरा करने की इच्छा शक्ति है खास करके मेरी माताओ बहनों के लिए उडिसा की महलाओं के लिए ये जो सुभदरा योजना लाए है ना ये तो अधभूत है ये सुभदरा योजना ये हमारे उडिसा की माताओ बहनों की जिंदगी बदल देगी ये मोदी की गारंटी है केंदू पत्र संग्राहकों को बोनस हो देश के प्रमुक शहरों में ओडिया समुदाय भवन का अनिरमाण हो पुजुर्गों को पेंशन हो और ओडिसा के युवाओं को रोजगार के नए आवसर हो हाजपा के संकल्प पत्र में एक से बढ़कर एक गारंटी दी गई है यहाँ भाजपा की सरकार बनते ही इन पर तेजी से काम शुरू हो जाएगा सज्जन आप तस्वीर लेके आये हैं मैं आपका आभारी हूँ आप निचे रखे पीछे परेशान हो रहे लोग आप निचे रख दीजिए इसको निचे रख दीजिए मैंने देख लिया भई आपको भी देख लिया तस्वीर भी देख लिया लोग पीछे परेशान हो रहे हैं धन्यवाद धन्यवाद साथियों उडिशा के लोगों में तंबी है और जज़बा भी है लेकिन मुझे ये देख कर दूख होता है कि बीजडी सरकार ने आपको सही अवसर नहीं दिया मोदी जी जो योजना ये बनाता है उसको बीजडी सरकार ने लागू नहीं होने दिया जो लागू हुई उनमें बीजडी ने अपने प्रस्टाचार का ठपा लगा दिया मोदी ने मुप्त चावल की योजना शुरू की क्यों ताकि उड़ी साके किसी भी गरीब मा के बच्चे को भूखा न सोना पड़े गरीब का चूला जलता रहना चाहिए लेकिन बीजडी सरकार ने इसमें भी गोटाला कर दिया साथियों मोदी ने पुरे देश में आयुश्मान योजना शुरू की इससे आप देश में कहीं भी रहे पांच लाक रुपिय तक मुप्त इलाज मिलता है लेकिन बीजडी सरकार ने इसको भी लागू नहीं किया साथियों मेरे लिए तो आप सब आप सब मोदी ही है और इसलिए आप गाउं गाउं में जाकर कारंटी देना कि उडिसा में अब बीजडी की गड़बडिया नहीं चलेगी यहाँ भाजपाँ सरकार बनेगी और उन्हें मोदी की हर योजना का पूरा पूरा लाब मिलेगा साथियों आपके पडोस में ही 36 गड़ है वहाँ 15 साल पीजडी की सरकार रही हाल में ही वहाँ के लोगों ने फिर से भाजपाँ को भारी बंग बत्चे चुन लिया और आज 36 गड़ की सरकार एक आदिवासी मुक्यमंत्री आदिवासी बेटा उस सरकार को चला रहा है पीजेपी 36 गड़ को समार रही है वहाँ दान किसानों से बड़ी मात्रा में धान खरीदा जाता है दान किसानों को रिकॉर्ड पैसा भी दिया जाता है यहाँ नबरंगपूर से तो 36 गड़ 55 किलोमेटर की दूरी है वहाँ भाजपा सरकार 3,100 रुपिया सुनिए 3,100 रुपिया प्रति क्विंटल पर दान खरीद करती है जबकि यहाँ उड़ी सा में दान की खरीद सिरफ 2,100 रुपिय में होती है इसलिए उड़ी सा भाजपने गोषणा की है कि हाँ बीजेपी की सरकार बनने के दूसरे ही दिन 3,100 रुपिये प्रति क्विंटल दान खरीदा जाएगा बोलो भारत माता की बोलो बड़िया काम हो रहा है कि नहीं हो रहा है आपको भरोसा है कि नहीं है हर किसान को फाइदा होगा कि नहीं होगा ये मोदी की गारंटी है कि नहीं है साथ क्यों 36 गड़ में केंदू पत्र की भी बड़ी खरीद 36 गड़ में होती है लेकिन ओडिसा में क्या हाल है यहां स्थिती बहुत खराब है और इसलिए ओडिसा बिजयपी ने ओडिसा भाजपाने केंदू पत्र का दाम बढ़ाने और केंदू पत्र संग्राकों को बोनस देने की गोथना की है आप लोग खुश है खुश है बोलिए जय यगनाद साथियों यहां इतना विशाल इंद्रावती बांध है लेकिन नबरंगपूर और कोरापुट के परिवारों को बहुत लाब नहीं मिल पाता किसानों को पानी भी परियाप्त नहीं मिलता जबकि पडोस में चतिजगण में किसान साल में तीन तीन फसले तक लेते हैं यानि खेती चौपट रोजगार चौपट यहां के नवजवानों को रोजगार के लिए दूसरे राज्यों में जाना पड़ता है यहां कपात किसान परिशान है यहां गन्ना किसान परिशान है यहां मक्का होगाने वाले छोटे किसान परिशान है और बीजेडी पचीस साल में आपकी मुश्किले कम नहीं कर पाई मुझे बताईए जो आपके लिए कुछ करे नहीं उनकी आपको जरूरत है क्या, कोई जरूरत है क्या, अब एक मिनिट भी ऐसे लोगों को रहने देना चाहिए क्या, तो एक बार पाज़पा को मोका दीजिये, और मैं आपको कहता हूँ, पाँच साल में, पाँच साल में, ये मोधी की गारंटी है, उडिशा को हम नमबर बना देंगे, भाज़पा आपकी हर समस्या का समाधान करेगी, भाज़पा के लिए आपका कल्यान ही सरवोपरी है, इसलिए मुझे भी स्वास है, उडिशा का विकास होगा, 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 परोजय जगन्नार, एथी पाई मोर बिश्वात, उडिशारे भिकाद निश्चे होगा, बाई और बैनों, आपने मोदी के दस साल के सेवा काल को देखा है, आपने ही प्रतंड बहुमत से मोदी को सेवा करने का आउसर दिया है, इन दस सालों में मोदी ने क्या किया, मोदी ने आदिवासी कल्यान का बजेट पाँज गुना बढ़ाया, मोदी ने आदिवासी क्षेत्रों में एक लव्य आवासीय विद्यालों की संग्या चार सो पोहँचाई, मोदी ने पन धन केंद्र योजना शुरू की, मोदी ने स्सी एस्टी आरक्षन को दस साल और आगे बढ़ाया, केंद्रियम मंत्री मंडल में साथ प्रतिशत मंत्री स्सी एस्टी ओविस्टी के बनाए, और सबसे बड़ी बात देश को पहला पहला आदिवासी राश्पति देने का सहुपाग्य भी बीजेपी को मिला, उड़ी सा की एक बेटी आज देश की राश्पति है, यह आप के लिए ही नहीं, पूरे देश की मात्रु शक्ति के लिए गवरों की बात है, एक सो चालीस करोड के देश को आज उड़ी सा नित्रुत्व दे रहा है, भाई और बेहनों, यहाँ बहुतों को याद नहीं होगा, चार दसक पहले, चालीस साल पहले, एक प्रधान मंत्री उड़ी सा आए थे, चालीस साल पहले, अब आपकी याद होगया कोन आये थे, उन्होंने कहा था, कि मैं दिल्ली से एक उर्पिया बेटता हूँ, गरीब तक सिर्फ पंदरा पैसा पहुंचता है, यानि सो में से पच्चासी पैसा कि एक कॉंग्रेस का पंजा लूट लेता था, अब अपने इस सेवक को अफसर दिया, मैं तो गरीब मा का बेटा हूँ, तो मुझे गरीब का दर्थ समझाता है, मैंने का मैं रूपिया एक बेजूँगा, एक पाई भी किसको खाने नहीं दूँगा, और जो खाएगा, वो जेल जाकर के खाना खाएगा, जेल की रोटी चबाएगा, आपने देखा हूँगा, अभी गर जाओगे तो टीवी पे देखना, आज यहां पडोस में, जारखन में, नोटों के पहाड मिल रहे हैं, नोटों के पहाड, लोगों आएगा, चोरी हुकिया, माल पकड़ रहा है, मोधी वहाँ, अब मुझे बताएगे, मैं चोरी बन कर दूँ, इनकी कमाई बन कर दूँ, इनकी लूट बन कर दूँ, तो मोधी को गाली देंगे कर नहीं देंगे, देंगे कर नहीं देंगे, लेकिन गाली खा करके मुझे एक काम करना चाहिए, आप मुझे बताएगे, मुझे आपकी पाई पाई बचानी चाहिए, आपके हक का पैसा बचाना चाहिए, नहीं बचाना चाहिए, और इसलिए मोदी ने जंदन खातों आधार और मुबाइल की ऐसी त्री शक्ति बनाई कि गरीबों का पैसा लूटना बंद हो गया अब गर बनाने का पैसा चीज़ा आपके खाते मैं कैस का पैसा चीज़ा आपके खाते मैं मंडरे का पैसा चीज़ा आपके खाते मैं किसान सम्मानी जे का पैसा चीज़ा आपके खाते मैं यानि सबको लाव, चीधा लाव, कोई बेदबाव नहीं, और ये मोदी की गरंटी है, ये हाँ, ये उची मोदीर गरंटी, साथियों, मोदी आदिवासियों में भी, जो सबसे पिछडे हैं, उनका भी ध्यान रख रहा है, पिछले वर्ष 15 नवेंबर को मैंने भगवान बुरसा मुंडा के जन्म दिन पर पी-म जन्मन योजना शुरू की, इस योजना पर 24,000 करोड रुपया खर्च किये जा रहे हैं, 24,000 करोड रुपया उडिशा में, बड़ी संख्या में, अती पिछडी आदिवासि जन्म जातियां रहती हैं, अब इन अती पिछडी आदिवासि जन्म जातियों का भी तेज विकास होगा, भाई और बेनों, मोदी का मंत्र है, विकास भी, विरासत भी, मोदी, ओडिशा तो हजंगरों वर्ष की हमारी विरासत की भूमी है, मोदी, ओडिशा की इस विरासत को पूरी दुनिया को बता रहा है, आपको ध्यान होगा, जी ट्वेंटी के लिए, दुनिया भर के बड़े ताकत वर देता दिल्ली आये थे, मैंने तब वहाँ एक बहुत बड़ा कोणार्क चक्र के सामने सबकी फोटों खीचवाई, सबने पूजे पूजा ये क्या है, मैंने गर्वा से कहा, ये मेरा उडिशा है, और हाथ, दुनिया के सब बड़े नेताओं के घर में, ये हमारे उडिशा के कोणार्क चक्र की तस्वीर लतकती है, ये है मोधी का कमाल, और मोधी ने जैसे काशी विश्वनात कोरिडोर का निर्मान किया, मोधी जैसे राम मंदिर क्षेत्र को भव्य बना रहा है, वैसे ही मोधी जगनाज जी के क्षेत्र को भव्य बनाएगा, ये मोधी की गारंटी है, गुरत जैसे जगनाज, साथियों, यहां तेरा मै को वोटिंग है, यहां मंच पर मेरे विशाथ विदान सभा के अनेक उमिजवार है, आपको, इन सब को अपना MLA बनाना है, क्योंकि मुझे भूमनेश्वर में पाजपा की सरकार बनानी है, और इनके साथी, नवरंगपूर से, अमारे साथी, पलभद्रमाजी जी, काला हंडी से, अमारी छोटी बेहन मालवीका जी, और पुरा पुट, तो हमारे तीन साथी यहाँ पर मैदान में है, तो इन सब को हमें इन हमारे तीनो साथ्यों को आपने लोग समा में जीत करके, मेरी मदद के लिए भेजना है, आप कमल पर बटन दबाएंगे ना, वो सीधा का सीधा मोदी को मिलेगा, तो कमल पर बटन दबाएंगे ना, ज्यादा से ज्यादा मद्दान करेंगे, गर गर जाएंगे, गर गर जाएंगे, पोलिंग बुच जितेंगे अच्छा मेरा एक और काम करेंगे कमाल हो यार चुनाव की बात करती हो तो जवाब देते हो मेरा काम बोला तो आप चूपोगे मेरा एक काम करोगे पूरी ताकत जबता हो मेरा एक काम करोगे ये चुनाव का नहीं है करोगे ये इन लोगों के लिए ने मेरे लिए करोगे पक्का करोगे तो एक काम करना यहां से जाने के बाद जादा से जादा परिवारों को मिलना और मिलकर के कहना के मोदी जी आये थे और मोदी जी ने आपको जोहार कहा है जय जगनात कहा है इतना मेरा बात करोगे पक्का करोगे बहुत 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 धन्यवाद नवरंगपूर ब्लक चिकिलि गाप पड़ियरे मोदींकरे समाव बेसर सिधार शळक चित्रपण दिखी पारुच्वांते बँग समस्त विधानस्वा प्रार्थी माने एठर उपस्थीतर रहिच्वांते बंग तास्वत लोक्सवा प्रार्थी कपाई मत्य भोट भीखया सभीच्छा देए पारिवे आशिरबाद देए पारिवे एबंग वोट देबे एबंग पद्म फुलरे पद्म चिन्हरे वोड दे निर्बाचिता कर्यापे मध्या अन्रोद कर्षिद नवरंगपूर ब्लोक चिकिली कांप पडियारे मोधिंक करे समावेस आपनों देखुतले यार सिधा प्रशाना दख्ण उडिसारे मोधिंक कर्जोन सुभीची ब्रह्मपूर निर्बाचनी सभारे मध्या राज चुकितला ब्रहुत अचांग चुकितला ज्य नवरंपूर निर्बाचनी सभारे मोधिंक करे समान पडियारे मोधिक निर्बाचनी सभारे मोधिंक दकली में हम देख्ण होगा अवे बिजेपी रम खिमांत्री सपस्क्रणा करी बंग मूस्त थिपाईं आपना माननको पर्जंत आपना माननको इंविट्रेशन दर्वापईं बन निमंध्रणा करे आपें पहुँची छी एबंगा एठाकार विकास करी मों अप्पलंकर आसिर बात हेरस्तों करीबे बली किछी कथा मोद्य कोई चिंदे डाबल एंजिन सरकार ओडिसार विकास कु नुआ गोती